Hello viewers, welcome to my channel. आज मैं Aloo ki Kachori बनाने जा रही हूँ। आप इसे कभी भी खा सकते हैं, नाश्ते में, लंच में, डिनर में। तो बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने आधा किलो आलू लिए हैं, उन्हें बॉईल कर लिया है। उसको छील लेंगे और उसको अच्छी तरह से मैश कर लेंगे, जिससे कि उसमें गुठलियाँ ना रहे। उसके बाद में हम इसमें एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और एक छोटा चम्मच हम इसमें सब्जी मसाला डालेंगे। ये मैं कैच का मसाला मैंने यूज़ किया है। और गरम मसाला डालेंगे थोड़ा सा, वन थर्ड टी स्पून। और नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग जितना आपको चाहिए। तो यहाँ मैंने जो है टू टीस्पून नमक डाला है और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और डाल रही हूँ। और ये लहसुन है, इसको कूट लिया है मैंने। और जो हरी मिर्च लिया है और धनिया लिया है, इसको भी बारीक चॉप कर लिया है। अब जो ये सारी चीज़ें, हरी मिर्च, लहसुन और धनिया, कुटा हुआ लहसुन और ये धनिया, सारी चीज़ें हम इसमें डाल के इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। लहसुन डालना बहुत ज़रूरी है, ध्यान रखिएगा। ये देखिए सारा मैंने मिक्स कर लिया है और अब जल्दी से मैं आटा गूंद लेती हूँ। आप जो है गेहूँ के आटे की जगह मैदा भी यूज़ कर सकते हैं, पर मैदा आप जानते हैं ज़्यादा डाइजेस्टिव नहीं होता है, तो इसलिए आटा ही यूज़ करिएगा। अब इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। अब हम जो है थोड़ा-थोड़ा करके आटा लेंगे और उसमें जो है ये आलू का मिक्सचर भरते जाएंगे। इसको बनाना बहुत सिंपल है, बहुत आसान है और आप इसे बना के ज़रूर ट्राई करिएगा। बहुत टेस्टी बनता है ये। ब्रेकफास्ट, लंच हो या डिनर हो, आप किसी में भी इसे बना सकते हैं। इसके साथ जो है हरी वाली धनिया की चटनी बनाइएगा, टमाटर वाली, हरी धनिया, टमाटर, मिर्च और लहसुन की, और गर्मा गर्म एक कप चाय। और हाँ, जब आप इसे सेकेंगे तो देखिए मेरी कचौड़ियाँ फूली हुई हैं, तो वो इसलिए फूल रही हैं कि जो है स्टार्टिंग में आप इसको धीमी आंच पे सेकिएगा, उसके बाद जब ये आधी सिक जाए फिर आप इसको तेज़ आंच पे सेकिएगा, तो आपकी कचौड़ियाँ भी इसी तरीके से फूल जाएंगी। आप ये मेरे हस्बैंड हैं, इसको टेस्ट करके देख रहे हैं, अच्छी बनी है, आप भी ट्राई।